हेलो नमस्कार दोस्तों, तो कैसे आप सभी। तो एक और वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो बच्चे कितना सारा कमेंट कर रहे थे rashtriya military school class ninth के syllabus के ऊपर, जो कि आ, सभी बच्चों के द्वारा, मैक्सिमम बच्चों के द्वारा पूछा जा रहा था। सबसे ज़्यादा डिमांडिंग हो चुका था ये टॉपिक कि rashtriya military school class ninth का syllabus क्या है। तो आज हम वही डिस्कस करने वाले हैं दोस्तों। मैं आप सभी को बता दूं कि rashtriya military school ऑफिशियली कोई भी syllabus नहीं अपडेट करता है, पर उनके प्रोस्पेक्टस को देख के, सैम्पल पेपर को देख के एनालिसिस करके ही syllabus तैयार होता है, जो कि मैं आप सभी को आज बताने वाला हूँ। ठीक है, उससे पहले दोस्तों मैं आप जो बोलते हैं कमेंट सेक्शन में वो सारा चीज़ कर देता हूँ, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि ऐसा चैनल कहीं नहीं मिलेगा कि आपके बोलने पर ही वीडियो बन जाए। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को लाइक कीजिए। चलिए syllabus की ओर बढ़ते हैं। तो मेरा नाम है aman सिंह, आप सभी का स्वागत है xam talk with aman में। सीधी बात नो बकवास। चलिए शुरू करते हैं। तो R M S set syllabus class ninth paper one. Paper one जानते हैं इंग्लिश का होता है। तो इंग्लिश का सबसे पहले हम लोग जानते हैं कि कौन-कौन से चैप्टर्स या टॉपिक्स पूछे जाते हैं। तो vocabulary and their uses, homophone and one word substitution, rearranging word to make meaningful sentences, antonyms, synonyms, gender, comprehension and passage, sentence type, देख लीजिए आप ये चार हैं, nouns, verb forms, adverb, adjective, grammatical structure. और उसमें एक दो टॉपिक दोस्तों आप ग्रामर बुक से देख के पढ़ सकते हैं और सैम्पल पेपर की मदद से देखकर पढ़ सकते हैं। ठीक है, अगर हम हिंदी की syllabus की ओर बात करें तो शुरू करते हैं। वर्ण विचार, वर्तनी विवेक। दोस्तों मेरा हिंदी थोड़ा सा, आ, कमज़ोर है तो मैनेज कर लीजिएगा। पद परिचय, वाक्य रचनांतरण, शब्द भेद, पर्यायवाची, विलोम, अशुद्ध वाक्य को शुद्ध करना, मुहावरा, लोकांति, शब्द विवेक, पद भेद। ठीक है दोस्तों, ये है आप सभी का हिंदी का syllabus. दोस्तों मैं अभी भी आप सभी को बता रहा हूँ ये ऑफिशियल syllabus है, rms के द्वारा नहीं दिया गया है। तो दोस्तों जो मैं सिर्फ बता रहा हूँ उतना ही नहीं पढ़ना है, आपको एक दो चैप्टर एक्स्ट्रा भी पढ़ना है। उसके लिए आप हेल्प बुक लीजिए ही लीजिए, क्योंकि उसमें syllabus का भी अच्छे से डिस्कशन किया गया है। मतलब कि उसमें, आ, वास्ट syllabus है, मतलब कि इससे थोड़ा सा अच्छा syllabus होगा और उससे आपको काफ़ी सारा मदद मिलेगा। तो अढ़ाई सौ रुपया खर्च कीजिए, हेल्प बुक लीजिए। वैसे दोस्तों इन syllabus से भी आप पढ़ के जाइएगा तो आपका rms में सिलेक्शन हो जाएगा, उसमें कोई टेंशन वाली बात नहीं है। ठीक है, सोशल साइंस की अगर बात करें तो दोस्तों आप सभी को पता होगा कि rms हो गया, नवोदय हो गया, सैनिक school हो गया, जितने सारे school है सारे school होते हैं सीबीएसई। और सीबीएसई का सिर्फ एक ही बुक चलता है एनसीईआरटी। तो दोस्तों अगर आप सिर्फ एनसीईआरटी भी class 8 का पढ़ के जाएंगे तो आपका rms का ख़त्म हो जाएगा। एनसीईआरटी में जो जो syllabus है दोस्तों वो, वो syllabus भी अगर आप पढ़ के जाते हैं तो आप सभी का एंट्रेंस क्लियर हो जाएगा आराम से। तो ठीक है दोस्तों, एनसीईआरटी से भी आप देखते रहिएगा। सोशल साइंस का जो syllabus है वो एनसीईआरटी से ही पूछा जाएगा, तो एनसीईआरटी से पढ़ लीजिएगा। अगर मैथ की बात करें तो कौन-कौन से टॉपिक से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, चलिए जानते हैं हम आज। ठीक है, तो place value and face value of numbers, comparison of number, greatest and smallest number, prime factorization, BODMAS rule, fundamental operation on numbers, time and work, LCM and HCF, conversion of fraction to decimal और percentage and vice versa, ratio and proportion, lowest form and equivalent, measurement of temperature in degree Celsius, degree Fahrenheit, ठीक है, Roman numeration and rounding of numbers, conversion of units of area and volume, number pattern and series, simplification, fraction and comparison, square and square roots, perimeter and areas of triangle, rectangle, square, etc., time and distance including conversion of unit, square and square roots, unitary method, profit and loss including percentage, simple interest, preparation of cash bills, angles, triangles, circle, etc. Volume of solids such as cube and cuboids, circumference of circle, basic geometrical concept such as point, line, segment, interior and exterior of given figure, circle and its part, construction of line segments, classification of angles, angle sum property of triangles and quadrilaterals, triangular, triangles, quadrilaterals and polygon. ये था मैथ का syllabus दोस्तों आप सभी का। चलिए आगे बढ़ते हैं साइंस के syllabus की ओर। Living and non living, energy, forces, electroplating, materials, food, chemical effect of electric current, solar system, natural phenomena, light, reproduction. तो दोस्तों ये था आप सभी का साइंस का syllabus. तो दोस्तों इसी के साथ आप सभी का ninth का syllabus होता है यहीं पे कंप्लीट। तो यही था आप सभी का syllabus, तो इसे फॉलो कीजिए अच्छे से दोस्तों। और एट लास्ट video में मैं फिर से बोलना चाहूँगा कि चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, video को लाइक कीजिए और हेल्प बुक ज़रूर से ज़रूर लीजिए, क्योंकि उससे काफ़ी मदद होगा। मैं बार-बार ये चीज़ आप सभी को बोल रहा हूँ और इसे आप प्लीज़ कीजिए, क्योंकि मैंने ब-, जितने अभी मैं चार पाँच साल से, अ, बच्चों को ये सब बता रहा हूँ, तो काफ़ी सारे बच्चों ने, अ, rms का एंट्रेंस क्लियर किया है और मुझे पता है कि rms में हेल्प बुक की ज़रूरत बहुत ज़्यादा होती है। तो प्लीज़ उसे फॉलो कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलेंगे नेक्स्ट video में। टाटा, बाय बाय, जय हिंद।